Hi everyone, welcome to Examiq. Exam iq की इस वीडियो में झारखंड सामान्य ज्ञान देखेंगे। तो झारखंड भूगोल से बनने वाले दो सौ महत्वपूर्ण एमसीक्यू। तो चलिए शुरू करते हैं। Jharkhand Geography जो आने वाले JSSC के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इस सेट का पहला सवाल क्या देखते हैं। तो इस सेट का पहला सवाल है, तो भारत में उपलब्ध खनिजों के संचित भंडार का लगभग कितना परसेंट झारखंड में केंद्रित है? तो भारत में जितने भी खनिज है, खनिजों का संचित भंडार है, उनमें से 30 से 35% अकेले झारखंड में केंद्रित है। तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है, भारत के कुल खनिज उत्पादन का लगभग कितना परसेंट झारखंड में उत्पादित होता है? तो भारत में जितना भी खनिज का उत्पादन होता है उसका अकेले लग, लगभग 40% झारखंड उत्पादन करता है। तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा इसका भी। अगला सवाल देख लेते हैं, पायराइट उत्पादन में किस देश का देश में प्रथम स्थान है? तो पायराइट के उत्पादन में कौन सा राज्य का देश में प्रथम स्थान है? तो इसका सही आंसर है झारखंड। तो झारखंड का देश में प्रथम स्थान है पायराइट के उत्पादन में, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। एशिया, अगला सवाल क्या है, एशिया की सबसे बड़ी लोहे की खान कौन सी है? तो एशिया की सबसे बड़ी लोहे की खान नोवामुंडी है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो नोवामुंडी जो है एशिया की सबसे बड़ी लोहे की खान है। आपको कमेंट करके बताना है, लोहे एशिया की सबसे बड़ी लोहे की खान नोवामुंडी है जो झारखंड के कौन से जिले में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, तो झारखंड में उच्च कोटि का अभ्रक मिलता है, तो इस अभ्रक को क्या कहा जाता है? तो झारखंड में मिलने वाले उच्च कोटि के अभ्रक को रूबी वेराइटी कहा जाता है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। जो और झारखंड में अभ्रक कहाँ कहाँ प्रमुख मात्रा में मिलता है? तो झारखंड में हजारीबाग, गिरिडीह और कोडरमा जिले में अभ्रक प्रमुख मात्रा में मिलता है और यहाँ पे उच्च कोटि का अभ्रक मिलता है। और कोडरमा को भारत की अभ्रक राजधानी भी बोला जाता है। तो झारखंड में उच्च कोटि का अभ्रक कौन सा है? रूबी वैरायटी, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल, तो भारत के कुल कोयला उत्पादन का कितना भाग झारखंड में होता है? तो भारत में जितना भी कोयला का उत्पादन होता है उसका एक तिहाई भाग झारखंड में उत्पादन होता है, एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक तिहाई ना दे के आपको ऑप्शन में तैंतीस परसेंट भी दे सकता है। तो भारत में झारखंड में भारत के कुल उत्पादन का तैंतीस परसेंट अकेले झारखंड उत्पादित करता है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल, भंडार उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सर्वप्रमुख कोयला केंद्र कौन सा है? तो भंडार और उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सर्वप्रमुख कोयला खदान कौन सा है? तो इसका सही आंसर कोयला खान झरी झरिया है। और झरिया कोयला खान कौन से जिले में? धनबाद जिले में है। अगला सवाल क्या है, तो जादूगोड़ा की यूरेनियम खदान झारखंड के किस जिले में है? तो तो झारखंड में यूरेनियम खदान कहाँ पे है? जादूगोड़ा में। लेकिन जादूगोड़ा झारखंड के किस जिले में है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो सही हो जाएगा, पूर्वी सिंहभूम। तो पूर्वी सिंहभूम में जादूगोड़ा की यूरेनियम खदान स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, तो भारत का सबसे प्रथम एवं सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना कहाँ है? तो भारत का सबसे प्रथम एवं सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना टिस्को में स्थित है और टिस्को की स्थापना जमशेदपुर में हुई थी। अगला सवाल क्या है, इसी से रिलेटेड है, झारखंड में Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई? तो झारखंड में Tata iron and steel company की स्थापना 1907 में हुई थी। तो सही आंसर हो जाएगा 1907। कहाँ पे हुई थी? जमशेदपुर में। टिस्को से लोहे का उत्पादन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो टिस्को की टाटा स्टील की स्थापना तो 1907 में हुई, लेकिन उससे लोहे का उत्पादन 1911 से हुई। तो लोहे का उत्पादन 1911 से, और इसी से एक और रिलेटेड सवाल आता है, लोहे का उत्पादन तो 1911 से हुआ, लेकिन टिस्को से इस्पात का उत्पादन कब हुआ? तो उत्पाद का आरंभ 1914 से हुआ, स्थापना 1907 में, लोहे का उत्पादन 1911 और इस्पात का उत्पादन 1914। अगला सवाल देख लेते हैं, बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई? तो बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना कौन से देश के सहयोग से की गई? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सोवियत रूस। तो सोवियत रूस की सहायता से बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना की गई। आपको ऑप्शन में कंफ्यूज करने के लिए सोवियत रूस और रूस भी दे सकता है, लेकिन आपको क्लिक करना है ओनली फॉर ओनली सोवियत रूस, क्योंकि रूस, रूस पहले नहीं था, पहले सोवियत रूस ही था। जब उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत रूस का विघटन पंद्रह देशों में हुआ, उसके बाद रूस और अन्य पंद-, कुल मिला के पंद्रह देश नए देश बने थे, तो उस, उस समय सोवियत रूस था। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो सोवियत रूस का विघटन कब हुआ था, इससे एक भी और सवाल आ रहा है उन्नीस सौ इक्यानवे में, और कितने देशों में विघटन हुआ था? पंद्रह देशों में। अगला सवाल क्या है, मुरी किस उद्योग का प्रमुख केंद्र है? तो मुरी जो है कौन सा उद्योग का प्रमुख केंद्र है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम, ऑप्शन सी। तो एल्यूमिनियम उद्योग का प्रमुख केंद्र मुरी है, और मुरी की स्थापना, एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़तीस में, ये भी माइंड में रखिए। अगला सवाल देख लेते हैं, तो भारत का पहला तांबा उत्पादन खान कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत का पहला तांबा उत्पादन खान कहाँ पे स्थापित किया गया? घाटशिला में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो घाटशिला में भारत का पहला तांबा उत्पादन खान स्थापित किया गया था। अगला सवाल क्या है, तो जपला किस उद्योग का प्रमुख केंद्र है? तो जपला जो है कौन सा उद्योग का प्रमुख केंद्र है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पलामू सीमेंट। और जपला सीमेंट उद्योग किस जिले में है? तो ये भी पलामू में स्थित है। तो जपला किस उद्योग का प्रमुख केंद्र है? सीमेंट, और किस जिले में है? पलामू में। अगला सवाल क्या है, एच ई सी कहाँ स्थित है? तो एच ई सी का पूरा नाम क्या होता है? हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन। कहाँ पे स्थित है? तो यह पूछा है हटिया में स्थित है। तो हटिया में एच ई सी स्थापित है। और हटिया कहाँ किस जिले में? रांची में। और एच ई सी को बनाने में कौन से देश ने सहयोग किया था? तो इसको बनाने में सोवियत रूस और चेकोस्लोवाकिया ने सहयोग किया था। तो एच ई सी को के निर्माण में दो देशों ने सहयोग किया था, कौन कौन? एक सोवियत रूस एंड चेकोस्लोवाकिया। अगला सवाल क्या है, TELCO Tata engineering and locomotive company कहाँ स्थित है? तो टेलको की स्थापना जमशेदपुर में हुई है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी कौन सी है? तो एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी जो है करगाली है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी करगाली, लेकिन करगाली कौन से जिले में है? तो करगाली जो है बोकारो जिले में है, ये भी माइंड में रखिए। अगला सवाल देख लेते हैं। भारत में, भारत में उर्वरक का प्रथम कारखाना कहाँ स्थापित किया किया गया? तो भारत में उर्वरक का प्रथम कारखाना सिंदरी में स्थापित किया गया, जो पंच प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित किया गया। और सिंदरी कहाँ पे है? धनबाद में। तो भारत का प्रथम उर्वरक कारखाना सिंदरी में स्थापित किया गया। आपको यहाँ कमेंट करके बताना है सिंदरी उर्वरक कारखाना की स्थापना कौन से साल स्थापित हुई थी, यह कमेंट करके बताना है। अगला सवाल क्या है? भारतीय लॉ अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो भारतीय लॉ अनुसंधान संस्थान नामकुम में स्थित है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नामकुम। कहाँ पे है? रांची में। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय लॉ अनुसंधान संस्थान की स्थापना 1925 में नामकुम रांची में हुई थी। अगला सवाल देख लेते हैं। तो झारखंड की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? तो झारखंड से होकर गुजरने वाली सबसे लंबी नेशनल हाईवे कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A N H thirty three, N H तैंतीस, जो बरही से लेके बहरागोड़ा तक है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। बिरसा मुंडा हवाई अड्डा कहाँ पे है? तो बिरसा मुंडा हवाई अड्डा जो है रांची में स्थित है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और हवाई अड्डा से लेटेस्ट में एक और सवाल पूछा जाएगा जो आपको करंट अफेयर के वीडियो में बता चुके हैं। तो देवघर में जो हवाई अड्डा बन रहा है तो उस हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पे रखा गया है? ये नाम रखा जा चुका है। तो देवघर में बनने वाले हवाई अड्डा का नाम किसके नाम पर रहेगा, कमेंट करके बताना है। अगला सवाल क्या है? जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सर्वाधिक बड़ा जिला कौन है? तो जनसंख्या की दृष्टि से पूछा है तो जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सर्वाधिक बड़ा जिला रांची है। और रांची और रांची जो है राज्य का सर्वाधिक शिक्षित जिला भी है। अगला सवाल क्या है? जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सर्वाधिक छोटा जिला कौन है? तो सर्वाधिक छोटा जिला की बात करें तो लोहरदगा, और सर्वाधिक बड़ा जिला रांची जनसंख्या की दृष्टि से है। तो झारखंड का जनसंख्या घनत्व कितना है? और इस सवाल का एग्जाम में पूछा भी गया है। तो झारखंड झारखंड का जनसंख्या घनत्व 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। तो सही आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल क्या है? झारखंड का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन है? तो झारखंड का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला धनबाद है। और धनबाद झारखंड का सर्वाधिक कम लिंगानुपात वाला भी जिला है। अगला सवाल क्या है? तो झारखंड का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला, तो सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला धनबाद है, लेकिन न्यूनतम जनसंख्या की घनत्व की बात की जाए तो सिमडेगा है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल, झारखंड का लिंगानुपात कितना है? तो इस सवाल में आपको बहुत कंफ्यूजन हो सकता है। आप बहुत से बुक में लिंगानुपात के बारे में नौ सौ सैंतालीस पढ़े हैं, नौ सौ अड़तालीस पढ़े हैं और एक पढ़े होंगे नौ सौ उनचास।
अगर तीनों ऑप्शन में रहे तो आपको कौन सा क्लिक करना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नौ सौ सैंतालीस। झारखंड सरकार और यहाँ तक कि JSSC ने उन्नीस सौ सैंतालीस को, नौ सौ सैंतालीस को सही माना है और इस सवाल कई जगह में पूछा गया है। तो JSSC ने फाइनल आंसर की में नौ सौ सैंतालीस ही दिया है, इस पर नंबर जारी किया है तो नौ सौ सैंतालीस, तो कंफ्यूज नहीं करना है। तो झारखंड का लिंगानुपात नौ सौ सैंतालीस। तो ये थे झारखंड के भूगोल से बनने वाले दो सौ महत्वपूर्ण एमसीक्यू सीरीज का ये तीसरा पार्ट। अब अगले पार्ट में और कुछ मजेदार मजेदार सवाल देखेंगे, तब तक जय हिंद।